इसमें इह धार ही on भी वेंगाईट हैं वे विए बंद गर दो इसको बंद गरागां चैप्टर एंट में होमार कप कह अंद रह घूने बनाए हुए अन किसी चैप्टर में ग्रुप के तौрप नहीं बन पारे हैं उन मार्कप्स का इसमें जिकर किया है, तो जैसे अब शुरू में देखेंगे कि टेक्स्ट, चैप्टर नमर टू टेक्स्ट है, तो उसमें टेक्स से रिलेट सारी चीज़े हैं, पैरग्राफ वगरा, हेडिंग वगरा, सब उसमें कवर किया है, ठीक, काफी सारे ऐलेमेंट से इसमें कवर है, फिर इसी तरह जो आपके लिस्ट है, फिर लिंक से रिलेटेट एक्स्टरन लिंक, इंटरनल लिंक, इमेल लिंक, वाट्सैप लिंक, तो कुछ ऐसे मार्कप थे जो गृप नहीं बन पा रहे था, उसको उन्होंने एक्ट्रा मार्कप के तोर पर एक अलग च लेकिन HTML के कुछ different versions भी जाहरे पहले थे 5 से, तो वो उनका क्या लेना देना है, अच्छा हमने coding हमेशा HTML 5 में ही करनी है, जो latest हो जाना है, लेकिन हमें जस्त पता होना चाहिए, अच्छा, identifying and grouping elements, comments, meta information and iframes. तो आजाते हैं सबसे पहले हमारे ये evolution of HTML पर, evolution of HTML को जिस तरह से है के HTML 4 आई थी 1997, ठीक है फिर उसके बाद XHTML करके कुछ आया, नाया 2000 ना, अच्छा, और उसके बाद जो है, सन 2000 में HTML 5 एनाउंस होई है, ठीक है, अच्छा, HTML 5 अभी तक complete नहीं होई है, अभी भी अगर कोई नए टैग या नए अलिमेंट टैड किया जाएगा तो हो HTML 5 की ही समझ लें आप उसमें आएगा, HTML 6 अभी तक नहीं आई है, तो जब तक 6 नहीं आजाती ही, 5 हमारा complete नहीं होई, अच्छा, इसके बारे हमें भी उन्हों कुछ इस्टरी लिखी है, वो मेरे खेल है, यहां पर पढ़ना relevant है, आप लेकिन इस हम जो शुरू में boilerplate code लिखा करते थे, उसमें अगर आप गौर करेंगे, तो एक मिनट आपका code में open कर लेता हूं, यहां पर, ओके, बी नाइन, जिरा, अच्छा, यह हमने जितना भी HTML का document यहां पर बनाया हुआ है, इसमें आप देखें, टॉप पे हमारे पस क्या ही है, ड इसमेंज के यह document HTML 5 का document है, अगर यह HTML 4 होता तो कुछ इस तरह से होती ही declaration, अगर 1.0 होता तो इस तरह से होता है, इस तरह से होता है, ठीक है, XML की declaration इस तरह से होता है, ठीक है, अब इसमें मेरा खेल है, इससे जादा कुछ समझने की जुरूत नहीं है, कभी भी आपको ऐसी लबी चौड़ी declaration दीखें, तो आपने ला कि उसको मैच कर लेना है कि वो इसमें से कौन सी वैली है, ठीक है, बुक आपके बद रही है, हमेशा बुक कहीं नहीं जा रही है, कॉमेंट हम पहले discuss कर चुक है, लेकिन बुक में यहां पर आया है भी, कॉमेंट हम दो वजों से पढ़ा जाता, बल्कि उसको एग्णोर कर देता है, उसको स्क्रीन पर डिस्प्ले नहीं करता है, एज़ा है इसको पढ़ता ही नहीं है, दूसरा, कॉमेंट जैसे के नाम से जाहर है, कि कुछ कॉमेंट लगाना चाहरे हो आप, ताकि कल को आप खुद या आपका कोई फैलो डिवलपर उस कोड जब देखे, तो उसके लिए आपको यि मैसिज छोड़ना चाहरे है वाँ पर तो वो कॉमेंट लिखता है, जैसा कि नाम से जाहर है, जैसा कि नाम से जाहर है, तो यही है कि कॉमेंट्स आप करते जाएं कोड के साथ सथ, जिसको हम डॉक्यमेंटेशन भ करती है, अधर्वाइज आपका लिखावा कोड दूसरे बंदे के लिए समझना बहुत ही मुश्किल प्रॉसस हो सकता है, ठीक है, क्योंके कोड आम तोर पे कोड बहुत लंबे होता है, बड़े-बड़े होता है, ठीक है, एक नॉर्मल सी आप वेब अप्लिकेशन मराते हैं साथ साथ, तो बात में जाहर है, लोग जोब छोड़ देते हैं, कंपनी से सुछ हो जाते हैं, एक जगा से दूसरी जगा चले जाते हैं, तो वो जो प्रोजेक्ट है भो फिर लावारिस हो जाता है, ठीक है, तो इसी वज़ा से, जब भी सॉफ्वेर का प्रोजेक्ट चलता करेंगे कि कॉमेंट्स में बाकाइदा पूरी-पूरी डॉक्यमेंटेशन लोग आप करना शुरूर हो गये हैं ठीके जी कॉमेंट होता कैसे वो इन्होंने यहां पर बता दिया कि यह सिंगल लाइन का कॉमेंट है ठीके जी और मल्टी लाइन कॉमेंट इस तरह से हो जाएगा आवाज आईए मुझे सिर्फ बंदा नहीं नबराया है चलो यहां से उटके आजओ कोई फ्रांट से आज़ा उटके तुम आज़ो यह बंद कर दो लाइट कितने दिर में लाइट बंद कर रहा है तो मेरे लिए पानी लेगा हो हो गया कोई भी ऐसे प्राब्लम कम ग्हूँ है तो बता दिये करो जैसे अभी तुमाराइट से प्राब्लम हो एपर तो बता दिया करू क्योंकर जब तक आपको जाहरिए हुक इस ना में प spricht नियुक्तिरियों ऑbraithयों ए पढ़ना भी आ पढ़ाना भी दोनों इंटेलेक्टियों जी सिर्फ प्रोग्रेमर को दिखे नहीं लेकिन इंस्पेक्ट अलिमेंट करके शायद नुदर आता ही है ये मने चेक नहीं किया देख लिटा हूँ अगर यहाँ पर मैंने कुछ कॉमेंट्स लगाए मैं पहली लाइन को ही मने इन कॉमेंट कर दिया तो ये शायद वहाँ पर दिख रहा होता है इंस्पेक्ट अलिमेंट में कंट्रॉल स्लैश इंस्पेक्ट अलिमेंट कर गे न ये दिख रहा है यहाँ पर कि ये कॉमेंट हुआ गाए सही है ये रहा अच्छा जीg उसके बाद ने पाज है ID attribute ID attribute क्या होता है ID attribute उन attributes में से है जो HTML के तमाम elements पे लग जाता है किसी भी element को मुझे पूरे document मसे पिन पॉइंट करके अगर identify करना है तो उसके लिए ID Priest सबसे जादा यूसफुल है तो आइडी अट्रिब्यूट देना बहुत असान है इस तरह करके आप आइडी दे सकते हैं हमने जो से पहले चैप्टर पड़ा था फॉर्म उसमें आइडी का जिकर आया था तो वह आइडी यह चीज है तो लेबल के लिए इस्तमाल होती है और आ अधर लगा दो फला इस्ताइलिंग लगा दो तो वह सिर्फ उसी पर लगे कि यह सी और बनी लगेगी तो यूनिकली आइडी अटिफाइए करने के लिए किसी भी एलिम्ट को पिन पॉइंट करें आइडी का स्तमाल होता है अचा आइडी का जो एट्रिब्यूट है वह अचा यह तो कोई एक आएगा दोनों नहीं सकते हैं एर नहीं आता है एट्मेंट के अंदर कोई एर नहीं होता लेकिन वह क्या गरेगा और दोनों में से कोई एक पकड़ जेगा बाकी दूसरे को छोग जेगा वह तुम बताना अब शुरू वाला है आफिर वाला करके इसे तरह लावा जो कैइपिटल पी से पुल कोड़िखा होगा और श्मॉल सी की सब कॉर्च अधर बाasse परदों रहें हूं है अच्छे ग्लास एक अगर इसके बादी देगा रहिए चा मकाशन के सा जो एक से ज्यादा element पे लगाने के लिए बना गया है जिसे ID तो है एक ID एक ही element को दे सकते हैं class जो है वह इस चीज के लिए बनाया गया है कि आप एक दफा class बना ले अभी class बनती गया सै CSS में देखेंगे तो आप क्या कर सकते हैं जैसे इसमें class लगाई वह इसने important तो मैं important दो, तीन, चार, पाँच element पे लगा सकता हूँ, ठीक है, अच्छा, फिर जब मैं बोलूंगा ना कि important वाली class पे ये styling अप्लाई करता हूँ, तो ये दोनों तरह की चीज मौझूद है, अच्छा, class जो है, वो mainly styling करने के लिए ही इस्तमाल होती है, ठीक है, class के जरीए एसे element को तलाश करकी लाते हैं, जिसे ID तो पूरे document पे फला document उठा के लिए हो, तो class आम तोर पे styling के लिए इस्तमाल होती है, जिस जिस पर किये class लगी वो स्टाइलिंग करता हूँ, अच्छा, इसी तरीके से एक element पे दो class भी हो सकती है, सही है, ना सिर्फ एक class को multiple पे लग इस पर अपलाई हो जाएगी, तो जिस paragraph पे important के नाम से class लगी वी थी, वो paragraph यहाँ पे capital से show हो रहा है, इसका मतलब है उसके उपर एक CSS का rule लगाव है, capitalize, ओ सारी, uppercase, ठीक है, दूसरा जो एक paragraph है, इस पर क्योंकि कोई paragraph वो नहीं है, class, कोई attribute नहीं है, इसलिए कि नॉर्म इसलिए से डिस्पले हो रहा है, जैसे एक text, जैसे paragraph text की तरह से डिस्पले हो जाता है, जो तीसरा वाले paragraph है, उसके उपर दो classes लगी है, तो इसके उपर एक तो capital हो गया है, अपर case लगने की वज़े से, दूसरा इस पर color भी शायद लगागा है, तो दो अलग-अलग classes लगी दोनों में styling जोती है उस पर apply हो गई है, तो यह class लगी बात, इतनी फिलहाल समझते हैं, अभी आगे थोड़ी सी CSS पढ़ेंगे तो मजीद के लिए रदेगी, अचा उसके बाद हमारे पर से block level element, कुछ element HTML के अंदर होते हैं, वो block level element होते हैं, block level element हम कई दफा पहले में discuss कर च जाहिए, कि वो खुद एक नई line से start होता है, जब उसको हम apply करते हैं, जब हम उसको लगाते हैं, अपने document में, HTML के, जैसा कि H1, एक नई line से start होता है हमेशा, और अपनी line में किसी दूसरे element को आने नहीं देता है, तो इस तरह कि जो elements होते हैं, उनको block elements कहते हैं, अचा, block level elements क तो होना भी ऐसा ही चाहिए, उसका जो behavior है default, वो असूलन होना भी ऐसा ही चाहिए, क्योंकि जब हैडिंग लगाते हैं, तो heading वाली line में फिर आप कोई चीज, दूसरी चीज नहीं लिखते हैं, पर अगर आप नहीं लाइन से शुरू करते हैं, तो असूलन heading वाली line में कोई उसको खुद नहीं से स्टार्ट नहीं होते हैं, और अपनी line में अगर कोई और भी उसके आ रहा हो तो उसको भी आने देता हैं, तंग नहीं करते हैं, जैसा कि इमेज इन लाइन होते हैं, जैसा कि बी का जो element है, बी ओपन, बी क्लोज, और बीच में जो चीज उसको ब्लॉक है, तो उसको आप सीएस चार्छ एन लाइन बना सकते हैं, जरूरत पढ़ ना है, और कोई element गर इन- लाइन है, तो उसको आप ब्लॉक एलिमेंट बना सकते हैं, जरूरत पड़ेंगे, सब्सक्राइब, तो यह उसको आप चेंज कर सकते हैं, लेकिन आम तर पे चेंज करने की जरूरत बहुत कम पड़ती है, क्योंकि जो ब्लॉक बनाया गिया है, वो आम तर पे ब्लॉक पे ही इस्तमाल हो रहा हुता है, अच्छा, ग्रोप टेक्स्ट एन अलिमेंट इन ब्लॉक, यह एक नया मार्क अप हम देख रहा है, जिसका नाम है डिव, इनों आसल में क्या किया हो है, कि एक डिव ओपन किया है, और एक डिव क्लोज किया है, और उसके अंदर एक इमेज है और एक लिस्ट है, तो सम टाइ आपको ऐसी जरूरत पड़ सकती है, कि आपको सिर्फ एक स्क्वाइर बॉक्स बनाना है, एक तो तरीका ही है कि आप पैराग्राफ ले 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 और पैराग्राफ को अंदर उसके कुछ भी ना लिखे है, और हाईड और विट दे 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 उसको, और बैग्राउंड कलर उस बनाना होता है, तो उसके लिए आप डिव का इस्तमाल करते हैं, और एक तो यह होगी है यूज केस डिव का, दूसरा यूज केस इसका यह है, कि कंटेणर के तौर पे आपको क्या गरना है, अपने पेज को बीच से दो हिस्सों में करना है, तो आप एक डिव बनाएंगे, वो तो लेफ्ट हो जाएगा, और दूसरा div बनेंगे, वो राइट हो जाएगा, तो as a container भी आप इसको इसको इस्तमाल कर रहे होता है, ठीक है? जाहर है, इसके लिए मैं paragraph का element इस्तमाल नहीं कर सकता है, क्योंकि paragraph के अंदर तो text expected होता है, अगर मैं paragraph बना दूँ और फिर उसके अंदर एक मजीद paragraph बना दूँ तो वो शाहिद इतना make sense नहीं होगा, तो उसके लिए div, अच्छा div stands for divisions, ठीक है, क्या आप ने एक division बनाना है, यह डिवाइट करना है, इस्क्रीन को दो जगाओं पे, तो यहां पे इनों ने जो क्या हो है, वो container के तौर पे इस्तमाल किया है, कि एक div है, और उसके अंदर दो elements है, अब मिसाल के दौर पे मैं यह, अब container के अंदर क्यूंकि यह है, तो मैं container पे अगर border लगाओंगा, तो वो पूरे दोनों के दर्म्यान एक border आजाएगा, अब यह वो करके भी देखेंगे, अब थोड़ी देर में, अब इस SSI अगला चाप्टर हमारा, तो div जो है, वो बहु में elements को place करना पड़ता है, imagine करें आपके एक search box आप बना रहे है, तो search box में आप क्या करते है, एक ऐसे square यह rectangle बनाते है पहले, और उसके अंदर box और एक button हो सकता है, इस तरह की situation हो सकती है, आपके बस, तो उसमें div इस्तमाल होता है, अच्छा div के बाद हमारे पास है, span, span जो inline है, मिसाल के तौर पे, span का जो use case है, सबसे बड़ा, कि अगर मुझे जैसे यह paragraph लिखा हूँ है, इस पे मुझे इस यह one जो है, one, इसका color मैंने red करना है, और बाती पूरे paragraph का color मैंने red नहीं करना है, तो मैं यह काम कैसे कर सकता हूँ, जो styling होती है, वो हमेशा markup पे अपलाई होती है, सही है, styling हमेशा किस पे होती है, markup पे अपलाई होती है, यह text जो है, this is nothing, इसको मैं target करी ही नहीं सकता हूँ, CSS के जरीए, तो या तो मेरा markup है paragraph, इस पे लगेगा style, अच्छा paragraph के अंदर कोई दूसरा markup तो है नहीं, तो मैं style इस one को दे नहीं सकता, तो मुझे क्या करना होगा, इस one को अगर मैं एक bold के tag में wrap कर दूँ, अगर imagine करें, कि मैं इसको bold यहाँ पे open करूं इस जगह पे, और यहाँ पे bold को close कर दूँ, और उस bold को मैं क्या दे दूँ अब, क्योंकि bold एक marka पे उसको मैं styling दे सकता हूँ, मै मैं कहूँ यार, यह जो paragraph के अंदर, यह bold tag है न, इसका color red कर दो, तो वो हो जाएगा, लेकिन मसला यह, वो साथ साथ bold भी कर देगा, मुझे वो नहीं चाहिए, तो फिर मैं क्या करूंगा, इस pan क्या करेगा, इस one के surrounding में, एक container का का काम करेगा, और, क्योंकि अब वो contain हो यूज केस है, यह भी काफी ज्यादा स्तमान होता है, ठीक है, अच्छा, still, span को आप block level बना सकते हैं, क्योंकि जैसा कि मैंने जिकर किया था कि जितने भी block level element है, उनको CSS के जरीए, inline बनाया जा सकते है, और, जो inline है, उसको block बनाया जा सकते है, तो span को आप block level element भी बना सकत है, चलते हैं, जी हम और आगे, अच्छा, हमारे पास एक i frame के नाम का topic है, i frame क्या चीज होती है, अगर मुझे किसी website के अंदर, किसी website के दर्मियान में, एक छोड़ी सी window बना के, कोई दूसरी website डिस्पले करवानी हो, तो उसके लिए i frame का इस्तमाल होता है, अच्छा, i frame अ avoid किया जाता है, ठीक है, i frame को अब, क्या उसको बलेंगे, appreciate नहीं किया जाता उस तरीके से, जैसे पहले किया जाता होता, अच्छा, उसका reason ये है कि i frame की कुछ vulnerabilities है, कुछ design level की इसमें problems है, जिनका कोई हल नहीं है, ठीक है, तो इसलिए अब i frame को discourage किया जाता है, यही वज़ गोशिश करेंगे, वो नहीं खुलेगा, ठीक है, अच्छा, Google Map, on other hand, यह अभी भी आपको allow कर देता है, कि आप इसको i frame में open कर सकते है, तो, well, इन्होंने Google Map भी example में लगा कर बताया, तो पहले भी यह देख लेते हैं, कि यह इस्तमाल कैसे होता है, फिर हम यह समझने की गो URL पास कर दिया है, और जो URL पास किया है, उन्होंने, वो URL उतने box में खुल गया है, यह कोई भी URL हो सकता है, किसी भी website का, ठीक है, तो यह बहुत ही simple तरीका है, इसको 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 आप सब लोग चला कर देखिए गा, और यह Google Map का इसके अंदर जो है, वो लगा यह बहुत है, तो आपने गूगल मैप अलग से उपन करना है, और गूगल मैप उपन करके वहाँ पर जो भी जगह आपने लगानी है, उस जगह पिन लगाएंगे अब तो यूरल में और एड्रस आजाता है, वो आपने लागे इदर लगादेना है, तो वो आटमाटिकल इ कैसे होगा, अब इसमें वल्नरेबिलिटी क्या है, प्रॉब्लम क्या है, वो भी समझ लें, मिसाल के दौर पे, मेरी वेबसाइट है, ठीक है, मेरी वेबसाइट है, एबीसी डॉट कॉम, एबीसी डॉट कॉम पे बंदा आता है, और मैं क्या करता हूँ, कि उसको ना अंदर फेस्बुक डॉट कॉम दिखा जाता हूँ, विंडो में खोल के फेस्बुक डॉट कॉम दिखा दी मेना, अब वो फेस्बुक डॉट कॉम पे जारे लॉग इन करेगा, तो लॉग इन हो जाता है, और चलने लग जाती है फेस्बुक, ठीक है, तो अब फेस्बुक चलने ल तो इसे एक आम बंदे को क्या किया सकता है डिसीव किया सकता है इस वजे एक अज़िए कोई आ चेह जाओ और गूल थे yards जा जा हुआ । बालकि इफ्रेम में फेस्बुक का को दूसरा क्लोन ता वो खोला गया है वो कह रहा है यहाँ पास्वर डालो तो इस इन चीजों की वज़ा से आई फ्रेम को डिसकरेज किया जाता है अचा फिर दूसरा ही है कि आई फ्रेम में जो खुली वी वेबसाइट होती है उसकी कुकी इस वगरा भी थोड़ी सी शायद मुतासिर हो जाती है तो इस वज़े से भी आई फ्रेम फेस्बुक को आप आई फ्रेम में खोलेंगे वो खोलने देगा आपको ठीक है उन्होंने पीछे से भी ब्लॉक किया है कि अगर आई फ्रेम के जरीए को रिक्वेस्ट आय तो उसको कोई बना सकता है आई फ्रेम में किसी वेबसाइट को खुलवाने का मकसद क्या हो सकता है इससे क्या बैनेफिट हमें हासिल हो सकता है इन्होंने तो गूगल मैप की ग्जैंपल दे के समझाया है न मिसाल के दौर पर मेरी वेबसाइट है आप सब लोग यूज करते हैं आपर कभी कभी उस वेबसाइट के अंदर में विंडो बना के कोई दूसरी वेबसाइट खुलवाना चाहरा हूं तो वेबसाइट कौन सी हो सकती है और उसका बैनेफिट क्या हो सकता है पॉसिबली यह चीज इस्तमाल कहा हो सकती है हाँ यूट्यूब की जब हम विडियो इंबेट करते हैं तो असल में आई फ्रेम देता है बना किया तो वह आप वेबसाइट किसी और कि लेकिन बीच में वह बॉक्स बना वहता है यूट्यूब की वीडियो चल रही होती है ब्लुब सही बताया है और बता उस पर यूट्यूब का नाम भी लिखा हो रहा है कि लेक्ट करते हैं तो एक्च्वल एपसाइट पर लेके भी चले आता है और को यूज किस डेली इंटरनेट यूज करते हो तुम लोग वाई सोचो जो बहुत अच्छा है इनोंने बुला है कि एड्स फिल्ट का भी दूसरी वेब साइट का आई फ्रेम होता है वो शायद वो भी आई फ्रेम हो सकता है इंटरनली लेकिन अच्छल में जो एड्स होते हैं उसके अंदर आपको जो अनलेटिक्स वागरा काफी सारी चाहिए होती है तो मेरा खहले शायद वो आई फ्रेम यूज करते होंगे, वो div construct करते होंगे on the go, सोचो वही, क्या use case हो सकता है इसका? यह मैं संजया नहीं, यह संजया नहीं तो मतलब कोई बनना अलीबाबा.com यह अलीएक्ष्प्रेस डॉट कॉम प्या है तो अब सेल तो अलीएक्सप्रेस पे खुदी लगी है नो तो वो खुदी दिखा देगा उसको किसी दूसरी वेब साइट का इफ्रेम क्यों इखाएगा प्रोमोर्ट करेगा मतलब तुम कह रहे हो एड की बात कर दो, एड लगेवे होंगे, नहीं लेकिन एड तो फिर वो गूगल एड होते है न हमारे पास प्रोमोर्ट करने के लिए तो जस्त एक फोटो हो और उस पे फोटो को मैं क्लिक करें तो उदर ले जाए इतना तो काफी है, वेबसाइट उसकी खुलवाने की जरूत नहीं होगी, मुझे अच्छा जवाब दिया है सब लोगोने, दोस्त ने कहा है कि मेरी अगर एक शूज की वेबसाइट है, अब मैं अपने यूजर पर कुछ ऐसा डेटा दिखाना चाहता हूँ जो किसी दूसरी वेबसाइट के उपर मौजूद है, बट मैं उसको कॉपी करके या उसका स्नैप कर्राइट के ऊपर यह संवताइम आपने देखा हैं फेस्बुक की पुस्त होती है जो जो फेस्बुक की पोस्त के कॉमेंट्स इंबड़ यह जाते हैं, फेस्बुक तलया होता हैं, लोगों ने यह इससतरह कोमेंट ripping Community आपका विरो अब कॉशे एंग उनृपि woke's, पूँस तो हिसी तरह आपका जो टुईटर है टूइटर की पोस्त भी इंबेड ऊजाती है यूट्यूब की वीडियो इंबेड हो जाती है कि यूट्यूब पे किसी यूट्यूबर ने अगर टारीफ की तो मैं लाकолоं के नीचे चोटा से इंबेड गर के दिखा गहा जो dia कishops फले आपके उन्हीं की वेबसाइट छोटी सी खुल जाओ और हमारा नक्षा उसमें दिख रहो और बंदा क्लिक करके एक्चॉल वेबसाइट में भी जा सब्सक्राइब कि यूट्यूब की वीडियो देखो आसा हा साही कह रहे हो तुम सही कहरे हूं पहली बात तो यूट्यूब की वीडियो डाउनलोड करना ना उनकी पॉलेसी में एलाव नहीं है इसने बी अच्छी बात की कि वेब साइट का लोड भी तो बढ़ेगा आपके पस अगर स्ट्रीमिंग आपके फुद की वेब साइट से हो रही है तो वो रिसोर्स भी तो आपकी हो रही है लेकिन वैसे मैं एक बात कहा हूँ है यूट्यूब की विडियो जो है न वो डाउनल करना एलाओ नहीं है यूट्यूब की तरफ से यही वजा है कि कुछ एपस थी एप स्टोर पे जो क्या करती थी आप उस पर यूट्यूब के नाम लिखते थे वीडियो आती थी क्लिक करता थे डाउनलोड हो जाती थी तो उन एपस को इन्होंने हटा दिया है प्ले स्टोर स करते हैं वह तो वैब वैब अप्लिकेशन नहीं मगर वह ऑफिशली वह आपकी आपको कोई वह कर सकता है रिपोर्ट कर सकता है अगर आप डाउनलोड करते हैं उसको तो पहली बात तो यह दूसरी बात यह कि यूट्यूब की अगर वीडियो किसी ने मेरे शूज की की बात नहीं है बात यह कि उस फला यूट्यूबर ने तारीफ कि यह बात तो यह ना असल तो मैं अगर उसकी वीडियो डाउनलोड भी कर लेता हूं और मैं अपने पास इंबेड गर देता हूं तो शायद मेरा यूजर भरोसा ना कर पाए कि यह वीडियो असली और वाकी यूटियोबर ने बनाई है में भी हो सकता उसमें उसका फेस ना हो उस वीडियो के अंदर तो यह तो ऑथन्टिसिटी कैसे होगी कि यह उसी ने बनाई है मुझे उसका नाम लिखना पड़ेगा बड़ा-बड़ा सा उसको एक्स्प्लें करना पड़ेगा एलेबरेट करना पड़ेगा और अगर मैंने लिंक लगाया तो बंदा ऑटमाटिक देख लेगा अच्छा है अरी तो इसी का चैनल है समझ रहो तो मुझे यह चीज़े प्रूव नहीं करनी पड़ेगी वो चीज अपने आपको खुद ऑथन्टिकेट कर रही होगी अच्छुषई प्रूपक्तिक कीज़ तो प्रूपक्तिक करें रिया सकतै है यह जो इसनु का फैज जो बांसे होगा नहीं कि शीज़े इसको कहा रहे हूं कि यूजर आपकी वेब साइट पे आता है लेकिन वापस चला जाता है, इंगेज नहीं होता, तो उसको आप बाउंस रेट कहा रहा है, इंगेजमेंट के लिए तो बहुत सारी चीज़े हैं, कलर्स बाउंस हैं, स्टाइलिंग असल में ही पूरी इंगेजमेंट का चक्क्र है, अगर आपने गलत तरीके से क्या होता है, ट्रैफिक तो बहुत आती है, लेकिन क्या होता है, बाउंस रेट बढ़ जाता है, कुछ लोग ऐसे आपको दिखेंगे इंटरनेट पे वो बोलेंगे, जैसे अभी कुछ कौन सा भी है, कुछ एक साउंग वाइरल हुआ वे जो, त तो आपकी शूज बेचने वाली वेबसाइट है, तो आपने वो कीवर्ड अपने पर लगा दिये, तो आपकी वेबसाइट जाहर है, उसके सर्च रिजरल्ट में आने लग जाती है, समझ रहो, वो गयते हैं, इंडेक्स उपर जा रहा है, सर्च में उपर आ रही है, उपर वो शूज की वेबसाइट थोड़ी दून रहा था, वो तो वाइरल वीडियो दून रहा था, उसने वैसी क्लिक किया, उसने बोला, शायद पता नहीं, स्टोर वालों ने शूज के साथ वो वीडियो फ्री लगाई ही है, तो वो तो जाएगा न वापिस, उसको शूज खरी शूज बनाते हैं, या स्पोर्ट शूज बनाते हैं, क्रिकेट वाले, तो आपको फिर उसी इसाब से ऐसी हो करना चाहिए, कि जो बंदा क्रिकेट वाले शूज डून रहा था, उसको आपकी वेबसाइट में है, तो वापिस ही जाना, उसके काम का थोड़ी हो, तो जी हाई आपकी फ्रेम हमने यह देखा कि हमने जब क्या करना होता है, किसी दूसरे वेबसाइट पर मौजूद गेटा उसी सूरत में दिखाना होता है, जैसे हम फेस्बुक के कॉमेंट्स की बात करें तो वो चेंज होते हैं, ओवर टाइम, जैसे जैसे वहाँ चेंज होंगे, वैस में दो हजार लाइक ते है, कल को बीस हजार लाइक होगा, तो मेरे पास वो स्नैप्शॉट में तो नहीं दिखेगा हो, इंबेड करने से मुझे जितने लाइक्स में दिखे रहोंगे, तो लाइव अपडेड और होगा वो छोटी सी विंडो में, वो डेटा एक्शॉल का मैं देटे एक हम इसके इंदर जैसे किया हो है स्क्रोल ने को स्क्रॉलिंग को किया हुए, जाहिर जब में चोटी विंडो में आपकी website खुलेगी तो website बड़ होती है, बंबाieten वे होती है, सब्सक्रॉल बार बनाभी होती है, पर वहतो किया भुण दो प्सक्रॉल बढ वर्डर भी बनावाता है, जिसे टेबल पर वर्डर होता है इस तरह, उसको भी आप नो कर सकते हैं, तो यह कुछ इस तरह के अट्रिब्यूट का जिकर हो रहा है है, आप सीमलेस के बारे में कहरें कि यह नया अट्रिब्यूट है, can be applied to an iframe where scroll bars are not desired, the seamless attribute like some new html attributes does not need a value, we'll often see this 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 seamless older browser, ठीक है, यह कह रहा है, seamless भी एक property हो सकती है, जहां पर आप यह तो चाहते हैं कि scroll bar नजर ना है, लेकिन अगर वो scroll करें तो वो scroll हो भी है, सभी है, तो इस तरह की चीज़ें भी इसमें हो सकती है, seamless के बारे में ही कह रहा है, हर browser में यह supported नहीं है, ठीक है, तो जब SEO की बात चल रही थी, तो SEO का ही है, meta tag भी यहां पर नजर आ गया है, information about your page, हम जैसा के meta data कहते हैं, तो कोई बता सकता है, meta data क्या मतलब है, अकसर सुनते हो ना, यह word meta data, कोई बता सकता है, इसका क्या मतलब है, meta data का, सोचो, जी, अब हम आखिए, अब अब बात किया लेकिन ने सुन वह बात नहीं की, जी एक्चॉल बात है, जी डेटा के जो collection होता है, इसको method है, वो जो पुद एक data बना collection नहीं बात को चुब यह भी data है, वो भी data है, तो, कौन से data को meta data बोल रहा है, कौन से को normal data बोल रहा है, यह brain storming के question है, इसमें सही घलत नहीं है कोई, आप अपना opinion दे सकते हैं, Google करके भी देख सकते हैं, साथ-साथ, Google बे लिखो meta data का क्या मतलब, पूरे? नहीं, पूरे world का तो नहीं है, हम तो HTML document में अभी meta data देखेंगे क्या है, हावी, सोचो, क्या है meta data, नाम तो अक्सर सुना होगा, जगा-जगा लिखा होता है meta data, कभी सोचा नहीं लेकिन कि यह क्या होता है, कभी Google नहीं किया, करियोसिटी नहीं होगी कभी कि इसका क्या मतलब होता है, देखो meta data वह चीज होती है, कि किसी data के बारे में data, मिसाल के दोर पे, एक MP3 song है, MP3 file है, तो वह एक data है, लेकिन उस data के बारे में भी कुछ data हो सकता है, मिसाल के दोर पे, उसका size किया है file का, उसका resolution किया है size, उस file का, उसकी length कितनी है, दो minute का है, तीन minute का है, या उसका format क्या है, उसको किस author ने गाया है, किस publisher ने उसको release किया है, अगर photo है, तो ये कौन से camera से कहची गई photo है, ठीक है, तो इस तरह के data होता है, उसको हम meta data कहते हैं, और obviously वो meta data user को नजर नहीं आता है, जैसे आप कोई song download करते हैं, play करते हैं, नजर नहीं आएगा लेकिन जब आप right click करके उसके properties में, या get info में, या उसके meta data में जब जाते हैं, तो वहाँ पे आपको वो सारी चीज़े नजर आ रही होती है, ठीक है, मिसाल के तोर पे, मेरे पास यहाँ पे एकर कोई file पढ़ी भी है, तो मैं उसका meta data देखने की भोशिश करता हूँ, यह मैं गया यहाँ पे कुछ meta data इसका नजर आए, नहीं, इसमें कोई meta data नहीं हो, pirated file में meta data नहीं होता है, यहाँ, अच्छा, वो meta data दिख रहा है मुझे, कि इसका जो duration है, वो क्या है, इसका जो codec है, वो क्या है, codec मतलब अंदर encoding इस्तमाल हो रही है, ठीक है, audio के channel इसमें 6 है, इस file के अंदर, ठीक है, तो इस तरह की चीजने तो दिख रही है मुझे, उसके लावा created कब हुआ है, कब यह file create की गई है, और kind इसका MP4 है, movie है, यह सारी चीजने तो मुझे दिख हो सकता है, सभी है, metadata के अंदर इसकी description हो सकती है, कि इस HTML के page में असल में है क्या, उसकी description, बिसाल के दोर पे एक shoes की website है, तो उसकी description में यह लिखा वोना चाहिए, कि यह shoes की website है, और यहां किस तरह के shoes बेचे जाते है, और इसमें cash on delivery भी हो जाती है, और यह भी हो जाता है, वह पर होनी चाहिए, अच्छा, उसके लाबा keywords होने चाहिए, keywords कि जो keywords बंदा लिखे तो यह website आनी चाहिए उपर, वो हो जाना चाहिए, अच्छा, उसके लाबा एक robots करके है, कि robots में आप इसको क्या value देते हैं, कि जो search engine आए, आप क्योंकि आप पता है, Google का जो crawler है, या और भी different company का crawler है, वो पूरी दुनिया की website पे crawl करते फिरते हैं, और वो हर website को जाके read करते हैं, और read करके अपने पास index कर लेते हैं, तो उसको आप अगर बोल देंगे ना no follow, या आप बोल देंगे no index, no index का मतलब है कि वो search engine आपकी website को index ना करे, अपने पास, Google के search में आपक इसको कह देंगे कि no index, उसके लावा इसके अंदर एक value है no follow, no follow का मतलब है कि इस page को तो शामिल किया जाए, search engine के अंदर और Google के search result में, लेकिन इसके page के उपर मौझूद जो links होंगे ना वो शामिल ना किया जाए, ठीक है, तो ऐसा कौन से case में करूंगा मैं, जैसे ही हमारी website जो air.sysborg.com, इसके उपर जो robots है, वो ideally क्या होना चाहिए, no follow, no follow इसलिए होना चाहिए कि आप सब लोग अपने-पने assignment का link share करते है, अब इतने में गूगल का crawler, तो air.sysborg.com दो उसको दिख गया, उसकी description पे दिख गई कि ये website, text sharing होता है, इस पे land text sharing है, या shared clipboard है, ये, description में उसको पता चलिया, उसके बाद वो जब document के अंजर जाता है, वो देखता है, इतने सारे link है यहापे, वो सब को visit करता है, अब आपका किसी का recipe का assignment है, किसी का कुछ और assignment है, अब वो क्या करेगा, मेरी website को recipe consider कर लेगा, कि यहाँ पे लोग recipe share करते है, समझ रहो बाद, त अगर कोई shoes बेचने वाली website है, और वहाँ पे उस जाहरा, उस website के अंदर को YouTube के video का link लगाओ है, कोई वहाँ पे Facebook की post का link लगाओ है, कि फला मंदे ने बोलाएगी, यह shoes बहुत, तो वहाँ पे मुझे क्या लगाना है, वहाँ पे मुझे यह बता रहा है कि सारे links को आप follow कर होंगा, अब यह दो तीन attributes है, यह पता चल जाएंगे अभी आगे क्या किया है, अच्छा इस तरहा करके आप यह meta का tag लगाते हैं, है, ठीक है, meta का tag, self closing tag होता है, इसका opening closing tag अलग-अलग नहीं होता है, और दो attribute होंगे, इसमें name और उसका content, तो description लगाया है, name और content के अंदर वो पूरी description यहाँ पर लिख दिये, ठीक है, उसके लावा keyword लगाया है, और content के अंदर वो comma separate करके सारे keywords लिख दिये, ठीक है, रोबॉर्ट लगाया है, उसके अंदर no follow लिख दिया है, ठीक है, author लगाया है और author करके John Duggett लिख दिया है, ठीक हो गया जी, pragma, no cache, expires, this, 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 अब यह pragma क्या चीज़ होता है, इसमें आप न, this prevents the browser from the caching the page, this is storing it locally to save the time, अच्छा, जब एक दफ़ा page कोई खुल जाता है, तो Google Chrome आपको बता है, उसको cache कर लेता है, उसकी images बगरा जब दुबारा उसको reload करते हैं, तो नए सेरे से नहीं करता है, तो pragma पे अगर no cache लगा देंगा तो उसको cache नहीं करेंगा, ठीक है, अब इसकी ज़रूत भी न कभी कोजे, शायद पढ़ जें, तो यह option available है, अच्छा, expire क्या है, कि अगर तो cache कर लिया है, अगर मैं प्रेगमा में no cache नहीं दिया इसको, तो मैं expire करना एक time set कर दोता हूं, कि इतने बच के इतने minute पे expire हो जाना है, ठीक है, 24 गंटे काम तोर पर आप time दे सकते हैं, अच्छा, लेकिन ये काम आप सिर्फ डाइनमिक वेब साइट में कर सकते हैं, इस्टेटिक वेब साइट में आव तर पर ये काम करना ही ज़रूत नहीं होती है, इस्टेटिक वेब साइट को तो एक ही रहता है, डेटा चेंज तो नहीं हो रहता है, लेकिन अगर डाइनमिक वेब साइ ठीक है जी, escape characters दें उसके बाद escape character बड़े interesting है, अगर आपको html के code के अंदर, angle bracket के इस्तमाल करना है तो आप कैसे करेंगे, एंगल bracket तो html का tag समझेगा हूँ, भई मुझे ऐसे बकाइदा अपने html पर इसे दो एंगल bracket open close करके बीच में div लिखके दिखाना है, वोगे तो हो गई नीज पर, ठीक है, मैं मुझे html forms के अंदर आके न, यहां पर यह ऐसे ऐसे करके और, ऐसे करके दिखाना है मुझे, अब यह तो समझेगा कि, यह opening tag है, यह मसला हो गया, तो मैं क्या करूंगा, एंगल bracket के जगा पर, उसका escape character लगाऊंगा, सही है, m%lt, सही है, और इदर मैं लगाऊंगा, m%gt, greater than और less than, और अब मैं जब इसको देखूंगा, ब्राउजर में जाके, तो यह मुझे क्या दिख होगा, ऐसे करगे, यह forms दिखा रहा होगा, सही है, तो escape character का use case भी समझ आगया, आपको, क्या है, अच्छा escape character यहां पर, जितने भी आपके जो, जो ब्राउजर आपका इस्तमाल कर रहा होता है, encoding, वो unicode 2.0 है, तो unicode का जितना भी character है, वो सब यहां पर लग सकता है, ठीक किसी का भी escape character आप लगाएंगे, तो लग जाएगा, ठीक है, अब यह पूरे escape characters की पूरी list है, आप जाके लिखेंगे, यहां पर unicode 2.0 चार्ट, फुल चार्ट, ठीक है, इसमें दुनिया के तमाम languages के तमाम characters मौझूब है, तो किसी का भी आप, कीबोर्ड में आपके अगर है न, पी है, ओ है, यह सब है, लेकिन कुछ ऐसी languages होती है, उसका आपके बस, वो पी ओ बगार नहीं है, तो आप उसका escape character उठागे लिख देंगे, तो वो पकड़ देगा, खुल जा, सिमसिम, ऐसी खुल जा, आज की जिन्दगी में, में ऐसा आपके लिए कर दो यहां पर तो केरेक्टर ही पूरे दिये में याप कॉपी कर दो है यहां से उसको यहां बाइदेवर यह मैंने कभी आइप वंडरिंग के एश्टी एमल क्या यूनिकोर्ट टू पॉएंट जिरो ही इस्तमाल करता है तो मैं यहां पर लिखूंगा चार शेट ओफ एश्टी एमल यह मैंने गलग से Google किया है कि कौन सा character site इस्तेमाल करता है मुझे तो ऐसा लगा Unicode 2.0 लेकिन I think ऐसा नहीं है the different type of characters including this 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 html5 specification encourage developer to use utf8 character और a character can be 1-4 byte long लेकिन utf8 का character होता है वो तो एक byte से जादा होता ही नहीं तो यह 4 byte तक कैसे हो सकता है well चलो utf8 का फिर निकालता है ना list अगर utf8 यूज़ करता है तो utf8 निकालता है कहां पर लिखावाता है अड़े हाँ यहां लिखावात वा रहा है utf8 utf8 में लेकिन emojis तो नहीं होते है इमोजी कैसे आ रहे है इसमें पर है utf8 में बगता है सभी है गोड़े आ रहे हैं तो अच्छा यह देखो इसके ना escape character साथ साथ आ रहा है यू प्लस 0069 यहां पर आप अकर गौर करेंगे तो यहां पर दो तरह के वह आ रहे है एक तो आ रहे है यह एम परसेंट GT और एम परसेंट LT और एक आ रहे है नंबर के साथ एक एम परसेंट हैश 163 तो यह वाला जो हैश है नहीं यहां पे जो लिखा वह है जैसे यू प्लस क्या है यह ए सिक्स सेवन है तो मैं इसको लगाने की कोशिश करता हूँ एस्टी एमल पर मैं यहां पर आकर लगाऊंगा ऐसे अच्छा इन्होंने कैसे बताया है एम परसेंट और हैश और उसके बाद हो नंबर तो मैं बोलूँगा है कि एम परसेंट हैश और इसके बाद यह नंबर और सेमी कॉलन आखरी में लाजमी है वरना वह देगो ब्लू नहीं हो रहा बगर सामी कॉलन यह तो अब यहां पर जी लिखा वा जाना चाहिए अगर मैंने गलत नहीं लिखा है लो सी लिखा वारा है सी लिखा वार है यहां तो आना 6 7 लिखा है 0067 0067 लिखतो दिया है सही तो लिखा है हम वैसे ही तलाश कर लेते हैं कि इसमें जो है एंगल ब्रेकट का जब हम तलाश करेंगे तो हम आटमेटिक पता चल जाएगा एंगल ब्रेकट इसमें यह आगिया एंगल ब्रेकट का इसमें कुछ कोड इन्हों ने लिखा है यू प्लस 003E और यहां पर क्या आ रहा है नहीं यह कुछ और चक्कर है वैल तो आपको यह पता चल गया गया ऐसे करके लिखने से C आ रहा है न अगर तो मतलब है कि जितने भी कैरेक्टर है अभी I'm not sure एक ने लिखा वैं UTF-8 बढ़ UTF-8 का कोड लिखना हो तो वो गलत चल रहा है तो जो भी इन्कोडिंग इसमाल हो रही है I'm not sure right now कि इसमें क्या इन्कोडिंग इसमाल हो रही है जो भी इन्कोडिंग है उसका आप यहां पर कोड लिखेंगे निकालके और वो हो जाएगा अचा इन्कोडिंग क्या चीज होती है इसको मजीद डीटेल में जब हम History and Evolution of Computer पढ़ेंगे हम जावा स्क्रिप्ट की पहली क्लास में तो वहां पर हम इन्कोडिंग को मजीद डीटेल में समझेंगे कि इन्कोडिंग असल में है क्या बला और यह बन कैसे दिए तो ठीक है इन्कोडिंग से आगे बढ़ते हैं अचा तो यहां पर यह चैप्टर जो हो हताम हो चुका है और हमारे पस टाइम है अभी है ताइम है चैप्टर की समरी कोशिश करें कि आप लाजमी पड़ें डॉक टाइप टेल्स ब्राउजर विच वर्जन ऑफ एश्टीमल अर शुरू में ही उपर देख लेता है वोग डॉक टाइप एश्टीमल अगर लिखा है तो एश्टीमल फाइव है नीचे वह एक्सपेक्ट करता ह है कि एश्टीमल फाइव हो अच्छा जो लेटेस्ट ब्राउजर है जैसा कि गूगल क्रोम बाते नहीं करो जो गूगल क्रोम जैसे जदीद ब्राउजर है यह स्मार्ट है अगर आप यह डॉक टाइप एश्टीमल सिरे सही ना लिखे ना तो भी उसको फर्क नहीं पड़त एश्टीमल है यह कौन सवल है मैं डायक टाइड अचमल लिख दू कोई भी चीज ना लिखो तो भी चलेगा हो लेकिन मैंने यह काम नहीं करना है मैंने स्टेंडर के मताविक काम करना है यह चैने एड कॉमेंट्स कोल गवें ओट बेट्वेन ओपनिंग अन क्लोग फोमें div जो ब्लॉक लेवल को contain करने के लिए span inline element को contain करने के लिए iframe cut window into your web page through which other pages can be displayed iframe क्या करता है आपकी अपनी website में से एक window card देता है जहां से जाक के आप एक दूसरी website देख सकते है the meta tag allow you to supply all kind of information about your web page meta जैसा के information के बारे में information को metadata करते है तो meta का tag लगा कि आप क्या कर सकते है अपने page के बारे में कुछ information रख सकते है अच्छा इससे होता किया है meta से आम तोर पे जितने भी सर्चिंजाने एक तो वो सबसे पहले meta के tags को देखते हैं यह चीज रियालाइस करने के लिए एनलाइस करने के लिए पेज है क्या इस पेज में लिखावा क्या है ठीक है मिसाल के दौर पर पेज पे बहुत बड़ा paragraph लिखावा है एक ही paragraph अब उस paragraph को नहीं देखेगा सर्चिंजान वो देखेगा description को और keyword को कि यह paragraph किस बारे में लिखावा है तो उसके लिए असानी रहती है तो आपने क्या करना है हमेशा अच्छे keywords का इस्तमाल करने अपनी website बनाते वे अच्छा उसके लावा मेटा के कुछ टैग्स बाद में इंट्रोड्यूस हुए है जो वो शाहिद इस बुक को लिखते वक्त पता नहीं थे यह थे WhatsApp पे जाकर आप जब लिखते हैं air.syswalk.com लिखते हैं और send का बटन दबाते हैं तो थोड़ी देर में क्या होता है एक preview आ जाता है उस website का यह YouTube की कोई वीडियो का link का पेस्ट करते हैं तो वो उस वीडियो का thumbnail बनावा आ जाता है वो कैसे आता है वो भी इस meta के tag के जरीए आता है मिसाल के दौर पे अगर आप जैसे यह है air.syswalk.com अब इसको मैंने किया copy और copy करके इसको मैं WhatsApp पे share करने की कोशिश करता हूँ अगर WhatsApp पे मैं इसको share करने की कोशिश करता हूँ अगर कुल जा समसें पता नहीं मेरी screen शेयर नहीं हुदी सेम वाइफाई पही होना ना सेम वाइफाई पहागा इस वाइफाए अब भी वाइफा इस पा्यार यार यार वाइखा यार यह वाला जो आइटाम है यह भी किस से आता है मैटा के टैग से आता है अच्छा यह फेस्बुक वगएरा जितने भी सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म से सब पर यह काम करता है इसी तरह अब यह मैं आपको दिखा देता हूं इसके लिए मैटा टैप कौन सा लगावा होता है राइट क्लिक किया मैंने व्यू पेज सोर्स पे चला गया और व्यू पेज सोर्स पे जाने के बाद ना यह आप देख रहे हैं सोशल मीडिया शेरिंग टैग्स अब इसमें आप प्रॉपर्टी और कॉंटेंट करके ऐसे हैं ओजी कॉलन टाइप ओजी कॉलन टाइटल अभी है यही है यही है जो इसके मतलब क्लुक अबल यूरल है वो यहां पर आ रहे हैं साइट का नाम है वो एर बाई शेंगा रहुँ है तो एकज़ैक्ली यही चीज आपको जब वाटसब पे जब भी कोई टे रिंक करते हैं तो वाटसबिक आपकी वेब साइट को तो और पर डिस्प्ले गरता है अपने हिसाब से ठीक है तो Facebook, Twitter, WhatsApp सब पर यह useful रहता है जैसे LinkedIn के उपर या Facebook के उपर अगर कोई मेरी website का link paste करेगा और share का button दबाएगा जैसे YouTube की वीडियो लिखते हैं शेयर करते हैं तो बड़ा सा थमनेल वनवा आ जाता है नहीं चे पूरे टाइटल आ जाता है तो यह इसी के जरीए आ रहा होता है अगर मैं यह वाला कॉपी करके अगर मैं अभी जो मेरे पास document वरावा उसमें paste कर दूंगा तो वह test नहीं हो पाएगा क्योंकि जब तक वह host नहीं हो जाती website यह का भी नहीं करेगा अगर आपका सवाल है कि क्या इसको मैं as it is use कर सकता हूं हाँ इसको मैं as it is use कर सकते हैं अच्छा इसी तरीग से SEO के कुछ टैग्स लगें है टाइटल है description है और रोबॉट्स को मैंने बताया कि इंडेक्स करना है लेकिन नो फॉलो करना है इसमें वह नहीं लगे वह है टैग्स नहीं लगे वह है वह भी शायद कहीं नीचे वीचे लगेगा ऐसी यह कोई ढंग से इस पर हुई भी नहीं है अच्छली अब हम जाके देखते हैं कि शेर्ट क्लिप बोर्ड लिखने से क्या मेरी वेबसाइट आती है नहीं आती है आईगी तो सही वैसे कहीं अंदर जाके वह अगर मैं शेर्ट क्लिप बोर्ड के साथ सिस्बॉर्ड लिख देता हूँ तो फिर आ जाती है एर शेर्ट अगर लिखता हूँ तो भी आती है वेल तो मेरे खेल इतना काफी था तो कोई ढंग से रैंकिंग वगरा फिलाल नहीं है इसकी यह असल में इसी क्लास में यूज करने के लिए बनी वेबसाइट तो मतलब कोई बहुत ज़ादर ट्रैफिक इस पर नहीं विया है तो इट्स होग है अच्छा जी और हम क्या आप कर रहे थे Escape characters are used to include special characters in your page such as angle bracket opening and closing and C वाला निशान जो तो इसी के साथ हमारा जो chapter number 8 है वो खतम होता है chapter number 9 जो है वो हम नहीं पढ़ेंगे ठीक है क्योंकि इसमें flash इन्होंने जिकर किया है flash की audio और video के tags इसने बताएं अच्छा इसके replacement में हम चलते हैं direct chapter number 10 पे ठीक है और ये audio और video लगाना मैं आपको वैसे बता दाता हूं अलक से ठीक है audio w3 school बहुत ही simple है बहुत ही असान है audio का tag आप ऐसे open करेंगे और audio का tag ऐसे आप close करेंगे और बीच में source करके आप जैसे image में src बताते हैं वैसे आप src बता देंगे इसको try it yourself करके देख लेते हैं कुछ इस तरह से बनावा जयागा घोडे की आवास ती है तो घोडे की आवास प्ले करते ही आ गई आपको ठीक है तो दो सोर्स लगाया अचा इसमें एट्रिब्यूट जो है वो कौन-कौन से कंट्रॉल के नाम के एक अट्रिब्यूट यह टा दूंगा न मैं तो यह कंट्रॉल इसके गाइब हो जाएंगे लेकिन यह टैग भी भी रहे गई है टैग खतम नहीं होगा ठीक समटाइम सा होत है कि हम कंट्रॉल नहीं लगाते बैग्राउंड में कुछ साउंड प्ले करवाना चाहते हैं जैसे आपकी जो भी अटेंडेंस की आप है टीट होता है उसके अंदर तो जैसी आप स्कैन आगे करें सामने प्लेयर नहीं बना रहा रहा हो बट वो टीट करें तो मैं प्रोग् अंदर कंस्ट्रक्शन है तो यह लॉगिन क्यों माँ रहा है सभी है यह अंदर कंस्ट्रक्शन आप है यह क्या करती है कि ऐसे कैमरा ओपन हो जाता है और आप जब इसके आगे अपना क्यू आर कोड रखते है तो इसको स्कैन कर लेता है और स्कैन होता है तो टीट से और इसको मैंने तो यह टीट और चडिंग इसके अंदर लगा हुए तो यहां भी आपका नाम और यह टिक लगाव आजएगा तो बहुत जल्दी अभी एसल में हमारे पस जो अटेंडन सिस्टम है वो गूगल उससे चलता है एक्सल की शीट से पता नहीं चलता है वो और स्कै जितने भी चलते हैं वो उसको यूनीक रॉल नंबर से इडेंटिफाय कर लेगा तो अगर अब इसमें कहीं प्लेयर तो नहीं दिखर आपको आपको अवाज आती है तो वह प्रोग्रेमेटिक ली क्या होता है पीछे से प्ले होता है इसमें ऑडियो का टैक लगाव है बिना प्रिलोड के अच्छा ऑडियो का यह समझ आ गया इसमें जितने भी एट्रिब्यूट्स होते हैं वो यहाँ पर नीचे इन्हों ने जिकर किया है एट्रिब्यूट्स कहां बताये वा है यार क्या बगवासा है यह राइट्रिब्यूट्स ओटो क्रेश्च्ट्रॉल्स लू दाउनलोड करेंगा, जब प्ले करेंगे तो फिर करेंगा, मिसाल के दौर पर तीन घंटे की अडियो है, आपने वहला पेज लोड करते ही, उसको प्री लोड कर लो, ठीक है, तो वह क्या करेंगा, पहले उसको चलाना शुरू कर देगा, तो बैंड विर्थ काफी जादा आप स्कैन करने के बाद उसको बफरिंग ना करना लग जाए, पहले से बफर करके, टीट डाउनलोड करके रख ले, जैसी वंदा आगे करें वो इसको प्ले करें, टीट से आवाज आए, तो मेरे केस में मुझे प्री लोड लगाना ज़रूरी है, तो डिपेंडिंग और येर के में चलता रहेगा, वो रुकेगा अभी भी नहीं, खतम होगा फिर चल जाएगा, कंट्रॉल आप देख चुके हैं, कंट्रॉल रखने या हटाने, ऑटो प्ले जो है, वो एक ऐसी प्रॉपर्टी है, जिसको गूगल क्रोम ने अब, डिस वो कर गिया, डिसकरेज कर गिया, क यह कोई भी वाहियात किसम का साउंड चल गया, अब मैं किसी लाइबरेरी में खामोश वाली जगा पर बैठा हूँ, तो वो सबके लिए इन कन्वीनियंस का सबब बनता है, ठीक है, और अगर साउंड वो कोई वाहियाती साउंड है विलकुली तो इंबरस्मेंट का सबब बन सकता है, ठीक है ना, वो चला था ना वीच में वाटसएप पे, ब्रेकिंग न्यूज, जैसे ही आप क्लिक करते थे तो वो कुछ और शिरू हो जाता था, तो उस तरह की कोई चीज ना हो जाए, इसकी वज़े से गूगल क्रोम ने इस चीज को डिस्करेज कर दिये, अच तो ऑटो प्ले जो है, इस वज़े से बंद कर दिया गिया, अब आगे आज़ता है, वीडियो के उपर, वीडियो, वीडियो, वीडियो का टैग, सही है, एच्टेमल फाइव में वीडियो का टैग भी बिल्कुल सेम इसी तरह है, जैसे अडियो का हुआ करता था, शोर्स द आप पोस्टर करके जो URL देंगे फोटो की, वो जब तक प्ले नहीं कर देता बंदा वो फोटो दिखती रही है, यह ज़से यूट्यूब पर दिखता है, प्रिलोड भी इसके अंदर है, SRC है, विरता, यह सारा जाना पेचाना फॉर्मेट्स, अच्छा तो यहाँ पे आप लोड किया है, जब मैं प्ले करूंगा तो क्या करेगा फिर फिर पूरा लोड करेगा, ले किनकर इमैजन करे मैं एस पे लगा दूं प्रिलोड, तो अब किया करना चाहिए, शुरू में पूरा वोड कर लेगा, देख वो पूरा लोड कर लिया, ठीक है, प्री लोड हटा देता हूं मैं, और अब मैं रन करता हूं तो, यह अब तो ब्राउजर में वो केश होई चुक्थ है ने, एक बार लोड हो गया, तो खेर, प्री प्रक्शन टू सी एसस को दरा साम देखते हैं कि क्या चीज़ ही है